हेलो एवरिबन स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल दाये में स्टेडी पॉइंट में जैसा कि आप लोग जानते हैं फ्रिंट्स की मेरा हंड्रेड इंपोर्टेंट रूल का स्रीच चल रहा था जिसमें हम दो पार्ट आप लोग के लिए अप लोग कर दिया हूं फ् इतना यूट कराता हूं फ्रिंट्स फाइब रूल तो ओल्रेड हम कितना रूल करवा चुके हैं दो पार्ट में हम दस करवा चुके हैं अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो हम सजेष्ट करएंगे इस विडियो को देखनी के बाद आप उस विडियो को जरूर देख़िए उसमें 10 important rule करा हुए आप लोग दोनों वीडियो को जाकर देख लिजेगा आज फिर मैं आप लोग को 5 rule करवाऊंगा अगर आप लोग इसका पीडियेप चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलिग्राम का आप लोग टेलिग्राम में जाकर जोइन हो ज नुकिर लीजिए अचले फिर ठीम को बेस्ट ना करते हैं यह और आपके सेंटेंस में आया रहें तो हम उसके सब किसका यूच करते हैं जायारी डाइट का और examiner आपको भटकाने के लिए किसका किसका यूज कराएगा आपसे because का यूज दिया हुआ रहेगा and due to का यूज दिया हुआ रहेगा लेकिन आपको because और due to को काट कर किसका यूज करना है I hope कि आप लोग समझ गये होंगे जैसे यहाँ पर देखे फ्रिंट्स the region and the reason why तो the region and the reason why के साथ किसका यूज नहीं करना है तो because और due to का यूज नहीं करना है आपको examiner भटकाने के लिए यह देखे रखेगा लेकिन आपको इसको eliminate करके option number जो जिसमें diet रहेगा उस option को आपको tick out करना है the region and the reason why के साथ किसका यूज करना है diet का यूज करना है आई होप कि आप लोग समझ गये होंगे चलिए जैसे देखे एक example आप लोग के लिए हम लाए है friends क्या करा है the reason why he was upset he was upset is because यहाँ पर किसका यूज कर दिया है his name was not merit of the final result लेकिन यहाँ पर जुक्या कि reference because का यूज कर दिया है इसलिए sentence मेरा क्या हो गया गलत हो गया because के जगा किसका यूज करना है friends हमको because के जगा हमको That का यूज करना है यहाँ जैसा कि हम उपर में आप रूल को बताये थे कई लिए कलुट का यूज हमको नहीं करना के ले And audio तो किसका करना डायटका यूज करना चलills verw new Soul है नेक्ष टूल क्या है नेक्स बहुत इंपोटेंट है त्थृबस्वाथ मेरे साथ कुप iyi कि जेगा देखें We週 इसके बाद पुछ दिया हुआ रहे है電 के साथ किस वाट पूजाटीव डिरी का अगे एक्जामिनार आपको भटकाने क्लिक क्या करेगा कॉम्प्रीटिव डिगरी देगा अपरों से चरह समजेये गाँ चलिए फ्रिंड समा आपको एक्जामपल दिखाते हैं जैसे क्या करा है सिधू इज टॉलर ऐस गावरभ तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है टॉलर का मतलब आपको comparative degree दिया हुआ है लेकिन आइज और आइज के साथ comparative degree का युज नहीं होता है इसलिए ये क्या होगा फ्रेंट्स गलत हो गया फिर क्या किया है सिद्धु इज आइज tallest as गौरब यहाँ पर tallest दिया हुआ यानि ये क्या हो गया यी आपका फ्रेंट्स यह अपका सुपरलेटिव धि टूर जैज और आयज के साथ आपका सुपरलेटिव धिदी कभी फूज नहीं होता है तो किसका फ्रेंट्स यह आइज और आइज के साथ आपका positive degree है तो आइज और आइज के साथ किसका यूज होगा positive degree का यूज होगा आप लोग समझ गया होंगे चलिए next tool देखते है next tool क्या कर रहा है how to use either of and one of हम लोग one of और either of का यूज कैसे करते है तो चलिए friends हम आपको बताते हैं जब 1 कि बात की जाए जब एक या 2 की बात की जाए तो हम यहां नीचे एक transl denominate इसके समझे क्वी है है one of the two workers is experienced और क्या है either of the two workers is experienced अब आप लोग को बताया ना है फिर्ट दोनों में से कौन सही है और कौन गलत है ओके तो आई हो कि आप लोग फाइंड आउट कर लिए होगे रूल के recording तो रील खूर्डिक क्या run क्या और फ्रेंट इसास कहा वगाँ जब दूट की बाध या दोथी आई एक या दोटकी बात कि जाया तो खिसके जो इद्यू दो горdy ऊना को प्रफ का यह इसमें का दिया हो है just one of the two बात कि यानि इसमें इस regulatory कि जा दो की बात की ज回fernट किशा रहा है तो दो का बाद किया रहा है लेकिन इसमें किसा जिए यह आपका right होगा आज होग कि आप लोग समाझ रहे होंगे तो चलिए friends next rule को remove करते हैं next rule क्या है how to use neither of and none of हम लोग neither of and none of का यूज कैसे करते हैं तो जैसे friends आप लोग either of and one of का यूज किये थे उसी तरह neither of और none of का यूज करते हैं जैसे देखें नीदर आफ जब दो मेंसे एक भी नहीं की बात की जाये तो हम लोग किसका यूज करते हैं नीदर आफ का यूज करते हैं ओके यहां पर है इतारी हुसानी गलत होगया सही से पार्व समझ में अच्छा इसे संधिल को भी इसके एसा में समझब का है सब्जेक्ट के पहले आर्टिकल लगा रहे हैं और उसके बाद फिर एक सब्जेक्ट रहा और वहा सब्जेक्ट एंड से जुडा रहे हैं तो देखें फ्रेंद्स आपका सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट है एक the chief minister सब्जेक्ट है और एक president of the party ये आपका एक सब्जेक्ट है तो उसके साथ हम कैसा भर्व का यूज़ करते है फ्रेंट्स उसके साथ चाहे helping भर्व हो या फिर main भर्व हो दोनों मेरा क्या होगा singular होगा आई होग कि आप लोग समझ गया होगे और अगर फर्ष्ट सब्जेक्ट और सकेंड सब्जेक्ट दोनों सब्जेक्ट के साथ आर्टिकल यानि दोनों सब्जेक्ट के साथ दा का यूज़ होगा राता तो हमारा कौन सा भर्व का यूज़ आता फ्रेंट्स तो हम यह का यूज करते यह रूर हम आपको कल बताएंगे तो कि आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे एक लाइक कर देजिए और अगर आप लोग हमारे चैनल पर ना है तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए और अगर आप इस वीडियो का पीडियो को जोङन कर देजिए इसका लिंक आप को मिल जाएगा आएगो कि आप लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए ताकि जो भी जो भी हम वीडियो कर आव हों फ्रेंड्स उसका नोटिवें थासे पहले आपको मिले reference next video मिलते हैं